नहीं लगती हो बार बार फेल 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 हो रहे हो और उनको लगता हो कि जोग नहीं मिल रही है कई बच्चे मेरे पास आते हैं बोले महाराज सब को सिस्टम ठीक है बस एक नमबर से रह जाते हैं एक पॉइंट से रह जाते हैं बागी सब किलिए रकल लेते हैं एक पॉइंट ये कई पॉइंट आकरी वाला तो खतरनाक है दोई पॉइंट एक तो जो शुरू करवा दे और एक जो एंड कराए ये दोई पॉइंट खतरनाक है तो एक उपाई ये द्यान से सुन ले जो जौब चाहते हैं शिप पुराण के अनुसार अपना नाम और अपना गोत्र लेकर सुन बार से इस उपाई को प्रारम करना चाहिए लगातार 41 दिन करे लगातार 41 दिन करना चाहिए उपाई उपाई क्या है कि सुन बार से लेके 41 दिन तक जब भी पूरे हो जाए बिना कुछ खाए पिए इसनान करके मौर्निंग में शिवजी के मंदिर जाए शिवजी के मंदिर में जाकर अपना नाम अपना गोत्र याद करे अपना नाम अपना गोत्र याद करके एक धतूरा मात्र एक धतूरा पहले सिवजी पे जल चड़ा दे जल चड़ा कर और कुछ तुम ले गए हो तो वो चड़ा दो बाकी का एक धतूरा सिवजी पे चड़ाना है और वो धतूरा इसलिए अपनी मनो कामना रखते हुए मन में कि हम जौब चाहते हैं हम वर्क चाहते हैं जो भी आप प्रार्थना करो तो वो धतूरा चड़ाते समय उनसे प्रार्थना करके आजाओ समय हैं तो एकाद रुद्राक्षी की माला से नमस सिवाय नमस सिवाय का जाब मंदिर में बेठके करो और चले आओ प्रार्थना करके 41 दिन होते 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 आपको इसका positive result सामने आने लग जाएगा क्या बोलना पड़ेगा जोड से बोले देखो आप चाहे बोलो